नमस्कार, मैं advocate vikas yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका नई वीडियो में। जैसा कि आप सबको पता है, AIBE 19 अभी हाल ही में आने वाला है, उसका रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाले हैं। आज हो गई है 25 जुलाई, तो ज़्यादा दिन नहीं है अपने पास। इस वीक के एंड तक का वेट करते हैं, वरना अगस्त के फर्स्ट वीक में तो आना ही आना रजिस्ट्रेशन, इसमें कोई डाउट है नहीं। तो देखिए, स्टूडेंट से बात करने के बाद मुझे थोड़ा आइडिया लगा कि जैसे आपको पता है इस बार 74,000 के स्टूडेंट्स लगभग अप्रोक्स AIBE 18 में फेल हुए थे, ठीक है, अराउंड ये 52% तक डाटा जाता है। तो जितना मेरे स्टूडेंट से बातचीत हुई है, मैंने ये देखा है कि हाँ ठीक है, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको भाई आखिरी के भी अगर वो टाइम में पढ़ते हैं, एट द मोमेंट भी अब पढ़ते हैं तो वो पास कर जाते हैं, कोई परेशानी नहीं है। कुछ लोग थोड़ा सा पहला पढ़ना शुरू करते हैं एक मंथ पहले, तो वो भी पास कर जाते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। लेकिन देखिए, हर एक स्टूडेंट का यहाँ पे प्रिपरेशन लेवल अलग-अलग है, क्योंकि ये एक ऐसा प्रोफेशन आप बोल सकते हो, हम एक ऐसे प्रोफेशन के अंदर जाने वाले हैं, या एक लो एक ऐसा प्रोफेशन है, इसमें आप देखोगे कि आपको वैरायटी ऑफ एज ग्रुप के लोग मिलेंगे। अगर आप अपना एग्जाम देने गए थे AIBE 18 का, आपने देखा भी होगा, काफ़ी एज स्टूडेंट भी वहाँ पे गए थे एग्जाम देने, 70 प्लस थे, 60 प्लस थे, 50 प्लस थे, 45 प्लस थे, ऐसे स्टूडेंट्स भी आपको मिलते हैं। तो आपको क्या लगता है कि हर एक स्टूडेंट को मतलब कहीं ना कहीं एक सेम लेवल की प्रिपरेशन चाहिए, या एक सेम टाइम पीरियड हम बोल सकते हैं कि इतने टाइम में अगर आप प्रिपरेशन करोगे तो आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। देखिए, हर एक इंसान अलग है, भगवान ने हर सबको इंसान को अलग-अलग बनाया है, सबका, अ, चीज़ों को समझने का तरीका अलग हो सकता है, चीज़ों को समझने में जो टाइम लगता है वो अलग हो सकता है। तो जितना मुझे पता चला है, जितने स्टूडेंट्स ने मुझसे बात करी है, तो मुझे ऐसा लगता है कुछ स्टूडेंट्स को, अ, जैसे उन्होंने बोला भी है कि सर हम क्लास में हम जब पढ़ते हैं तो कुछ चीज़ें हम ज़्यादा क्लियर नहीं कर पाते हैं क्योंकि हमारा बेसिक बहुत ज़्यादा वीक है, ठीक है। बेसिक बहुत ज़्यादा वीक होने की वजह से आपको पता ही है जो रेगुलर बैचेस चलते हैं उसमें तो एक फ्लो में करवाया जाएगा काम आपको, बाकी स्टूडेंट्स को भी साथ रख के चलना होता है। तो इन बच्चों को एक पर्सनल केयर अटेंशन की, पर्सनल कोचिंग क्लास की आवश्यकता होती है। जैसे हम बचपन में ट्यूशन क्लासेस लेते थे, तो ऐसे इन स्टूडेंट्स को पर्सनल अटेंशन की आवश्यकता हो सकती है। कुछ स्टूडेंट से मेरी बातचीत हुई है, उसी के रिगार्डिंग मैंने एक डाटा निकाला है, एक एनालिसिस निकाला है। तो जिसको भी लगता है कि हाँ उन्हें इस इन क्लासेस की आवश्यकता है, नीड है, तो वो कंसल्ट कर सकते हैं, मुझसे बातचीत कर सकते हैं। फिलहाल थोड़ा समझ लेते हैं स्टूडेंट्स की कैटेगरीज में देखें तो जो फर्स्ट कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट है जिनको इन क्लासेस की नीड पड़ सकती है, ठीक है, तो ये वो स्टूडेंट है, ये भले ही फर्स्ट टाइम अपीयर कर रहे हैं एग्जाम में, जैसे उनका AIBE 19 फर्स्ट अटेम्प्ट होगा और उन्होंने अभी जस्ट हाल ही फिलहाल में एलएलबी पास किया है 2023 में, 24 में, ठीक है, तो अब वो स्टूडेंट अपीयर होना चाह रहे हैं, लेकिन जिस कॉलेज से उन्होंने एलएलबी किया है या जहां से उन्होंने पढ़ाई करी, अच्छा कॉलेज भी हो लेकिन उन्होंने अच्छे से पढ़ाई नहीं करी है, एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख के उन्हें ऐसा आइडिया लग रहा है कि नहीं भाई हम फुल्ली कॉन्फिडेंट नहीं है, हमें थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत की आवश्यकता है, तो वो बच्चे थोड़े अंडर कॉन्फिडेंट हैं।
वो पूछते हैं कि सर क्या दो महीने में, एक डेढ़ महीने की तैयारी से हो जाएगा, सर मैं क्या क्या पढ़ूँ। वो थोड़ा पैनिक वाले सिचुएशन में रहते हैं। जैसे आप समझोगे कि अगर आप अपने किसी भी स्टूडेंट से बात करते हो तो आपको उसके बात करने के वे से ही काफ़ी आइडिया लग जाता है कि उसके दिमाग में चीज़ों को लेके क्या डाउट चल रहे होंगे। तो ये स्टूडेंट भी हो सकते हैं कि भले ही वो फिलहाल अभी हाल ही फिलहाल उन्होंने एलएलबी किया है, बिल्कुल फ्रेश स्टूडेंट्स हैं, लेकिन उनके माइंड में अभी भी थोड़े से अंडर कॉन्फिडेंट हैं कि क्या हम एग्ज़ाम को आसानी से क्लियर कर सकते हैं या नहीं। सिंपल सी बात है, उनका बैकग्राउंड कहीं ना कहीं यहाँ पे उनके लिए परेशानी बन रहा है, ठीक है। तो वो स्टूडेंट भी एक बार इस बारे में सोच सकते हैं, वरना रेगुलर बैच तो आप ज्वाइन कर ही सकते हो, उसमें कोई परेशानी है नहीं। उसके बाद सेकंड कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट अगर आप देखोगे तो ये वो स्टूडेंट हैं कि ये फिलहाल एक या दो बार, ठीक है, मोस्टली एक से ज़्यादा बार, दो तीन बार ये एग्जाम में अपीयर हो चुके हैं और हर बार इनको असफलता ही हासिल लग रही है इनके हाथ, एंड ये बार बार एग्जाम में फेलियर कर जा रहे हैं। इनको एग्जैक्ट रीजन नहीं पता चल रहा या फिर ये एग्जाम की डिमांड को नहीं समझ पा रहे कि एग्जाम की डिमांड क्या है। एंड अब इनका ऐसा एग्जाम के प्रति इनका मतलब बिहेवियर बन गया है कि अब इनको शायद लग भी नहीं रहा है कि ये एग्जाम कभी क्लियर कर भी पाएंगे। इनकी जो होप है वो काफ़ी डाउन हो चुकी है। देखिए ऐसे स्टूडेंट जब किसी एग्जाम को लेके अपनी होप छोड़ता है ना, तो एज ए एजुकेटर हमें बहुत बुरा लगता है, क्योंकि यार मतलब आपको जो एक अ, मतलब रिक्वायरमेंट की ज़रूरत है और वो आपको नहीं मिल रही है, इस वजह से आप एग्ज़ाम से कहीं ना कहीं दूर भाग रहे हो, तो वो थोड़ा अच्छा नहीं लगता है कि आपको जो ट्रैक चाहिए था, जो आपको एक डायरेक्शन चाहिए थी, आपने उस डायरेक्शन को अभी यूज नहीं किया है, इसीलिए आप बार बार फेलियर कर रहे हो, आप अपने आप में इंप्रूवमेंट ही नहीं कर पा रहे हो, आपको यही नहीं पता है कि मुझे कौन से वीक एरियाज में अपना ज़्यादा अच्छे से काम करना है, ठीक है। तो ये स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं हमारे साथ। एंड अगर हम लास्ट में बात करें तो एक जो थर्ड कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स हैं वो वो हैं जिन्होंने काफ़ी लंबा गैप ले लिया है। जैसे आपने देखोगे कि इस प्रोफेशन में काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जो जॉब वगैरह करते हैं, अपना गवर्नमेंट जॉब वाले भी मैंने देखे हैं, पुलिस में सर्विस करके आ चुके हैं, उसके बाद एलएलबी करते हैं। तो थोड़े से आपको एज्ड कैंडिडेट्स मिलेंगे इसमें, आपको 45 प्लस भी मिल सकते हैं, 55 प्लस, 60 प्लस, इवन 70 प्लस भी मेरे काफ़ी स्टूडेंट्स रह चुके हैं। तो इन स्टूडेंट्स को ऑब्वियस सी बात है यार, एज के साथ साथ आपको चीज़ों को समझने में, आपका पढ़ने में और आपका जो कैलिबर है कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा डाउन होता रहता है, ठीक है। वैसे पढ़ने की कोई एज लिमिट नहीं है और इनके हौसले को मैं सलामी देना चाहूँगा कि ये अभी तक भी इनका पढ़ने का इतना मन हो कि भाई ये इतनी एज के बावजूद भी ये अटैम्प्ट दे रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इनका पढ़ाई से कनेक्शन छूट चुका है। तो इनको अगर हम आम बैच में बात करें, रेगुलर बैच में बात करें, जिस तरीके से ट्यूनिंग से क्लास चलती है, उनके लिए वो ट्यूनिंग के साथ मैच करना कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। और इतने बच्चों में जब बच्चा कोई अपना ऐसा डाउट पूछता है तो उसे थोड़ा अजीब भी लगता है, एक दो बार पूछ सकता है लेकिन वो डाउट बहुत बेसिक होता है तो फिर उसे भी अजीब लगता है। एंड आपको पता है कि कोई एक सब्जेक्ट तो है नहीं, आपके 19 तो सीरियल नंबर में सब्जेक्ट्स दे रखे हैं, एंड फर्दर इनका डिवीजन करोगे तो ये काफ़ी फर्दर सब्जेक्ट्स में, बीयर एक्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं। तो इन स्टूडेंट्स को भी एक personal attention की आवश्यकता है, एक पर्सनल कोचिंग क्लास की आवश्यकता है।
तो मेनली मैंने देखा है कि यही तीन टाइप के स्टूडेंट हैं, बाकी ऐसे स्टूडेंट हैं यार जिनको कोचिंग की आवश्यकता भी नहीं है, वो फिर भी एग्जाम क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो हर एक स्टूडेंट अपने आप में अलग है, हर एक स्टूडेंट को चीज़ों को समझने का तरीका अलग है, तो आप किसी को भी किसी दूसरे के अकॉर्डिंग जज ना करें। आप पहले खुद को देखें कि आपका बैकग्राउंड एलएलबी में कैसा रहा है, क्या एलएलबी के बाद आपने काफ़ी स्टडीज़ से टाइम पीरियड गैप ले लिया है जिससे आप लॉ के सब्जेक्ट्स, इवन कई स्टूडेंट ऐसे ही मेरी बात हुई है, उन्होंने ये भी बोला है कि सर मुझे जो लॉ के सब्जेक्ट मेंशन करे गए हैं AIBE 18 के सिलेबस में, मुझे उन, मुझे उनके बारे में भी पूरा आइडिया नहीं है। तो जब ऐसे स्टूडेंट्स एग्जाम देने जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि उनको बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी, और ऐसे स्टूडेंट्स के लिए personal attention होना, उनके लिए पर्सनल क्लासेस की बहुत आवश्यकता है। मुझे ऐसा लगता है पर्सनली, ये मैंने फील किया है, क्योंकि वरना आप फिर से बार-बार वही गलती करोगे। एंड एग्ज़ाम फीस आपको पता ही है, इस बार क्या पता बढ़ भी जाए, वरना इतनी तो है ही। एंड प्लस बैंक चार्जेस भी है, लगभग 80 आपके जनरल में है और एस सी एस टी में लगभग 50 के अराउंड है। तो अगर इतनी ज़्यादा महंगी फ़ीस है भी एग्ज़ाम की, तो आपको बार बार देने में कहीं ना कहीं आपका फिर एक जो होप लेवल है वो भी डाउन होता रहता है धीरे धीरे। तो मुझे ऐसा लगता है कि इन स्टूडेंट्स को थोड़ा सोचना चाहिए, या तो इन्हें शांति से बैठ के फिर से अपना पूरा अपना बेसिक स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, वरना एक बार आप कंसल्ट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर जो भी बच्चा को ऐसा लग रहा है कि मुझे थोड़ा कंसल्ट करना चाहिए, मैं इन क्लासेस में थोड़ा इंटरेस्ट हूँ, मुझे थोड़ा मेरा जैसे तीन कैटेगरीज हमने डिस्कस करी है कि अगर आप किसी भी एक में फॉल कर रहे हो तो आप इस नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। व्हाट्सअप के बाद हम बातचीत कर सकते हैं। एंड कोई भी देखिए फीस और टाइमिंग ऑफ the batch मैंने अभी डिसाइड नहीं किया है, क्योंकि मुझे कोई आइडिया नहीं है कि आपको ये कोर्स एक मंथ के लिए चाहिए, दो मंथ के लिए चाहिए, या तीन मंथ के लिए चाहिए, या चार मंथ के लिए चाहिए। हर एक स्टूडेंट का चीज़ों को गेन करने का लेवल अलग-अलग होता है, इसीलिए हम पर मंथ फीस रखेंगे, ठीक है। कोई टाइम पीरियड नहीं है इस कोर्स का कि भाई दो महीने में कराना है, तीन महीने में भी कराना है। अगर बच्चे को धीरे-धीरे अच्छा समझ में आएगा तो ऑब्वियस सी बात है उसकी स्पीड इंक्रीज होगी, उसको उतना टाइम नहीं चाहिएगा। लेकिन अगर हम पहले फिक्स कर देंगे दो मंथ का कोर्स है, तो शायद बच्चे को क्या पता चार मंथ की एक्स्ट्रा अटेंशन की नीड थी और वो हम फुलफिल नहीं कर पाए। इसीलिए पर मंथ फीस रखेंगे। टाइमिंग आप डिसाइड करोगे और फिर मैं मेरी टाइमिंग मैच करूंगा। अगर टाइमिंग दोनों की मैच कर रही है तो फिर हम वो स्लॉट रख सकते हैं और आराम से आप एक personal attention के साथ एक पर्सनल कोचिंग क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। और जो आपका सपना है कि AIBE को पास करके ऑल इंडिया COP लेना, वो भी आप ले सकते हो, क्योंकि भाई ऐसे स्टूडेंट हैं। अगर आप इस प्लेटफॉर्म पे हो तो आपको पता होगा कि ऐसे स्टूडेंट भी एग्ज़ाम देते हैं और ऐसे स्टूडेंट्स को अटेंशन की आवश्यकता है। अभी तक मैं बात करूं तो पूरे यूट्यूब में ऐसा प्रोग्राम शायद ही इस एग्ज़ाम के लिए किसी ने चलाया हो, बाकी तो और दूसरे एग्ज़ाम्स के लिए तो होता ही है personal attention, पर्सनल ट्यूटर जिनको हम बोलते हैं, लेकिन इस एग्ज़ाम में भी मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा नीड है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हर एक इंसान की अपनी अलग-अलग कहानी है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए एंड अभी आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे यूट्यूब के सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, वरना मुझे पर्सनली व्हाट्सअप करके अपना कोई भी डाउट है पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए। जय हिंद।